जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का 1.6 का क्वेश्चन नंबर थ्री। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें हमारा क्वेश्चन है दो दो की घात तीन पॉइंट दो दो की घात एक बटे पाँच। अब ये पॉइंट है, इसका मतलब कि ये गुणा हो रहे हैं, ठीक है। अब आपको घातांक के नियम पता होने चाहिए। इसमें यदि आधार एक जैसा हो, इसे कहते हैं घात और इन्हें कहते हैं आधार, ठीक है। तो यदि आधार एक जैसे हों तो हमारी घातें प्लस हो जाती हैं, ठीक है। आधार एक जैसे हों और वो गुणा हो रहे हों तो घातें प्लस हो जाती हैं। तो घातों को हमने प्लस कर दिया, ठीक है। तो प्लस करने पे हम क्या करेंगे, अब इसको सॉल्व करेंगे। टू फाइव ज़ा टेन तिरछी गुणा, थ्री वन ज़ा थ्री तिरछी गुणा। अब छेदों की गुणा यानी कि तीन पंजे पंद्रह, ओके। टू फाइव ज़ा टेन, थ्री वन ज़ा थ्री, ये हो गई तिरछी गुणा। और अब छेदों की गुणा यानी कि तीन पंजे पंद्रह, ओके। अब दो दस प्लस तीन और बटे में पंद्रह, तो दस और तीन हो गए आपके, दस और तीन हो गया तेरह और बटे में आ गया आपका पंद्रह। तो इस तरह से हमारा आंसर आया दो की घात तेरह बटे पंद्रह। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अब इसमें क्या दिया गया है, एक बटे में तीन की घात तीन ब्रैकेट बंद और सेवन। इसका मतलब यह है कि अंश की और छेद की घात है सेवन, तो एक की घात सेवन, ठीक है। ये देखिए एक की घात सेवन, लेकिन ये घात इस पर भी है ना, तो ये घातें गुणा हो जाएंगी, घातें गुणा होंगी, ओके, क्योंकि घात है, ये घात की घात से गुणा होगी। तीन सत्ते इक्कीस, ठीक है। तो क्या आ गया हमारे पास, एक की घात सात बटे तीन की घात इक्कीस, क्योंकि घात की घात से गुणा हुई। ये सात का मतलब है कि ये जितने नंबर हैं अंदर, यानी कि एक बटे तीन की घात तीन, ये सब पर घात है, तो एक की घात सेवन और इन दोनों घातों की हो जाएगी गुणा, तीन सत्ते इक्कीस। तो हमारे पास क्या आ गया, एक की घात सात बटे तीन की घात इक्कीस। अब एक की घात सात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो वन ही रहेगा, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, इसको हम ऊपर ले आएंगे, तो ऊपर लाने के लिए घात में लग जाएगा माइनस। तीन की घात इक्कीस को ऊपर लेके आएंगे तो हो जाएगा तीन की घात माइनस इक्कीस। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगले क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है, देखिए अब यहाँ पर आधार, इन्हें कहते हैं घात और इन्हें कहते हैं आधार, ठीक है। तो आधार भाग हो रहे हैं, तो तब जब आधार एक जैसे हों तो घात हो जाती है माइनस, ठीक है। जब हमारे आधार एक जैसे हों तो घात हो जाती है माइनस और वो हो रहे हों भाग, आधार एक जैसे हों और वो भाग हो रहे हों तो घातें होती हैं माइनस। तो देखिए आधार हमारा एक जैसा है और वो भाग में है तो घातें माइनस हो जाएंगी, ये माइनस हो गई, ठीक है। अब सिंपल है, वन फोर ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू और माइनस का माइनस, तिरछी गुणा। अब छेदों की गुणा, टू फोर ज़ा एट, ओके। अब क्या आ गया, चार में से दो गया तो दो और आठ का आठ, ठीक है। तो टू वन ज़ा टू और टू फोर ज़ा एट, तो आंसर आ गया एक बटे चार। देखिए फिर से समझ लीजिए, यहाँ पे हमारे आधार एक जैसे हैं और वो भाग हो रहे हैं तो घातें होंगी माइनस, ठीक है। आधार एक जैसे हैं और वो भाग हो रहे हैं तो घातें होंगी माइनस। उसके बाद आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में सात की घात एक बटे दो गुणा, पॉइंट का मतलब है यहाँ गुणा, आठ की घात एक बटे दो। अब यहाँ पे क्या है, घातें एक जैसी हैं और आधार अलग हैं, ठीक है। घातें एक जैसी हैं और आधार अलग हैं और ये गुणा हो रहे हैं तो गुणा कर दीजिए, सात अठे छप्पन और वही घात दोनों पर आ जाएगी, सात अठे छप्पन। जब आधार अलग अलग हों और वो गुणा हो रहे हैं तो उन्हें गुणा कर दें, सात अठे छप्पन और छप्पन करके दोनों पे ही, क्योंकि घात सेम है तो हम उसको एक बार लगा देंगे, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, जय भारत।